Welcome to new lesson. इस लेसन में मैं आपसे बात करूंगा अबाउट डिस्प्ले ads. हम बात करेंगे कि डिस्प्ले ads क्या होती हैं, कैसे काम करती हैं और आपको डिस्प्ले ads का यूज करना चाहिए तो किस चीज के लिए यूज करना चाहिए, राइट। तो जैसे आप वेब इंटरनेट पे जाते हो, किसी भी वेबसाइट पे जाते हो तो आपको हर वेबसाइट पे बैनर दिखते हैं, बैनर्स, राइट, बैनर्स दिखते हैं आपको। वो जो बैनर्स हैं वो किसके पार्ट हैं? वो पार्ट हैं डिस्प्ले ads. आप किसी भी वेबसाइट पे जाओगे आपको एक वहां पे साइड पे बैनर दिख जाएगा, राइट। तो उसको हम कहते हैं डिस्प्ले ads. अब यहां एक चीज बहुत बहुत जरूरी है। सपोज करो आपकी वेबसाइट है और आप अपनी वेबसाइट पे बैनर्स दिखाना चाहते हो, किसके? google के, google के बैनर। तो ये जरूरी है कि आप google एडसेंस के साथ रजिस्टर्ड हो। ये क्या जरूरी है कि आप google एडसेंस के साथ रजिस्टर हो। अगर आप google एडसेंस के साथ रजिस्टर्ड होंगे तभी आप अपनी वेबसाइट पे ये बैनर दिखा सकते हैं, राइट। अब सपोज करो कि आप अपना बैनर किसी वेबसाइट पे दिखाना चाहते हो, ठीक है, किसके थ्रू दिखाना चाहते हो? Google Ads के थ्रू। तो सपोज करो आज मैं google पे गया और मैंने कहा google भैया मुझे ना आईआरसीटीसी वेबसाइट पे बैनर दिखाना है, तो google भैया ये लो तुम सौ रुपए और ये बैनर दिखाओ कहां? आईआरसीटीसी की वेबसाइट पे। आप किसके पास गए? google के पास। अब google ये बैनर आईआरसीटीसी पे तभी दिखा सकता है जब आईआरसीटीसी google के साथ रजिस्टर्ड हो। अगर आईआरसीटीसी google के साथ रजिस्टर्ड नहीं हो तो आप ये बैनर आईआरसीटीसी की वेबसाइट पे नहीं दिखा सकते, ठीक है। अब देखो डिस्प्ले ads काम कैसे करती हैं। तो जो google है वो आपका सारा जो इंफॉर्मेशन है, सारा डेटा है, सारे कीवर्ड्स हैं वो ट्रैक करता है। google को पता है कि आप किस टाइप की वेबसाइट पे जाते हो, प्लस google को पता है कि इस वेबसाइट पे किस टाइप का कंटेंट लिखा हुआ है, तो google उस हिसाब से ads दिखाता है। सपोज करो मुझे एक एड बनानी है क्रिकेट से रिलेटेड। अब google कहां क्या देखेगा? अगर मुझे डिस्प्ले एड बनानी है, google वो वो वेबसाइट्स देखेगा जिसपे क्रिकेट का मेंशन है, या तो क्रिकेट मेंशन हो या क्रिकेट से रिलेटेड चीजें मेंशन हो, तो google मेरा बैनर वहां वहां दिखा देगा। अब एक चीज बहुत ज्यादा जरूरी है ध्यान देना कि डिस्प्ले ads के अंदर कीवर्ड मैच टाइप नहीं होता, राइट। डिस्प्ले ads के अंदर कीवर्ड मैच टाइप नहीं होता, सारी चीजें क्या होती हैं, ब्रॉड मैच, ब्रॉड मैच, हर चीज क्या होती है, ब्रॉड मैच। अब एक चीज जो है आपको समझनी कि क्या आपको डिस्प्ले ads रन करनी चाहिए या नहीं रन करनी चाहिए। अब इसके दो आंसर हैं। पहला, आप किसको ऐड दिखाना चाहते हो, कोल्ड ऑडियंस, मतलब ऐसी ऑडियंस जिसने आपके साथ कभी बिजनेस नहीं किया। और दूसरा रीमार्केटिंग। रीमार्केटिंग के लिए डिस्प्ले ads बिल्कुल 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 ही रन करनी चाहिए। क्यों रन करने चाहिए? क्योंकि जब भी आप रीमार्केटिंग कर रहे हो थ्रू डिस्प्ले ads, तो आप ऐसे लोगों को ऐड दिखा रहे हो जो कि ऑलरेडी आपके ब्रांड को जानते हैं, जो कि ऑलरेडी आपके वेबसाइट पे विजिट कर चुके हैं, जो कि ऑलरेडी यूट्यूब पे आपका वीडियो देख चुके हैं। तो रीमार्केटिंग के लिए डिस्प्ले ads बिल्कुल ही परफेक्ट है। रही बात कोल्ड ऑडियंस, अगर आप कोल्ड ऑडियंस को डिस्प्ले ads दिखाना चाहते हो तो ये रिकमेंडेड नहीं है, प्रोवाइडेड आपका बजट लिमिटेड हो। अगर आपका बजट है अमेजॉन जैसा अरबों रुपए का, तब तो आप डिस्प्ले ads कोल्ड ऑडियंस को दिखा सकते हो, नहीं तो आप डिस्प्ले ads कोल्ड ऑडियंस के लिए मत दिखाओ। क्यों मत दिखाओ? क्योंकि अगेन डिस्प्ले ads क्या है, लोगों को आजकल एक टर्म होती है एड फटीग, मतलब डिस्प्ले ads लोग देख के भी क्या करते हैं, इग्नोर, लोग क्लिक नहीं करते। जो डिस्प्ले ads है ना, उसका जो सीटीआर है वो बहुत बहुत ज्यादा कम है। तो अगर आप कोल्ड ऑडियंस को दिखा रहे हो जिसने आपका कभी नाम भी नहीं सुना, तो हाईली अनलाइकली है कि वो आपके एड पे क्लिक करे। और अगर वो आपके एड पे क्लिक ही नहीं करेगा तो आपकी वेबसाइट पे नहीं जाएगा। अगर आपकी वेबसाइट पे नहीं जाएगा तो आपके साथ बिजनेस कैसे करेगा, राइट? तो कोल्ड ऑडियंस के लिए डिस्प्ले ads बिल्कुल रिकमेंडेड नहीं है। रीमार्केटिंग के लिए डिस्प्ले ads बिल्कुल परफेक्ट है, बिल्कुल परफेक्ट। तो अगर आप रीमार्केटिंग करना चाहते हो through display ads, go for it. Cold audience के लिए रिकमेंडेड नहीं। अगर आप कोल्ड ऑडियंस को दिखाना चाहते हो then go for Facebook ads या फिर यूट्यूब ads.
डिस्प्ले ads में। अगेन डिस्प्ले ads होती सस्ती हैं, तो आप थोड़े से ल्योर हो जाओगे कि भैया नहीं मैं डिस्प्ले ads रन करता हूं कोल्ड ऑडियंस के लिए, बट रिजल्ट्स नहीं मिलेंगे आपको, आपको आरओआई नहीं मिलेगा आपके एड स्पेंड, राइट। जबकि अगर आप रीमार्केटिंग करोगे तो आप अच्छा आरओआई जनरेट कर सकते हो थ्रू डिस्प्ले ads. प्लस जो एड रिकॉल बिल्ड होती है, आपको बार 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 बैनर दिखता है, तो जो एड रिकॉल बिल्ड होती है वो बहुत ही ज्यादा ह्यूमंगस है। अगेन 5 से 10 लोग होंगे जो कि बोर हो जाएंगे आपके एड से, बट अगेन 90 लोग ऐसे होंगे जो जिनके माइंड में आपका ब्रांड घुस जाएगा बिल्कुल कि हाँ भैया ये कंपनी है, ये चीज बेचती है। तो रीमार्केटिंग के लिए डिस्प्ले ads करना बहुत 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 ज्यादा जरूरी है। कोल्ड ऑडियंस के लिए I will not recommend display ads to you, ठीक है। अभी भी आप किसी भी वेबसाइट पे जाओगे ना, आपको बड़े सारे डिस्प्ले ads दिखेंगे google वाले, राइट। तो ये था अबाउट डिस्प्ले ads कि कैसे डिस्प्ले ads काम करती हैं, क्या-क्या चीजें होती हैं डिस्प्ले ads के अंदर। कल के लेसन में हम क्या करेंगे, हम बात करेंगे कि अगर आप डिस्प्ले ads रन कर रहे हो तो कितने लेवल पे आप टारगेटिंग कर सकते हो, कैसे कैसे आप टारगेटिंग कर सकते हो, कैसे कैसे आप ऑडियंस बना सकते हो अपने डिस्प्ले ads की, राइट। और ये जो आप ऑडियंस देखोगे, ये सेम ऑडियंस यूट्यूब पे भी काम करती है। यही ऑडियंस आप किसके लिए यूज कर सकते हो, यूट्यूब के लिए भी, ठीक है। तो कल हम बात करेंगे कैसे आप डिस्प्ले ads के लिए ऑडियंस बना सकते हो, ठीक है जी। Thank you so much for watching this lesson.